Hello friends, welcome back to my channel. तो आप लोग कैसे हैं? आशा करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो रोज़ की तरह हम लेकर के आए हैं कुछ बहुत ही धमाकेदार tips है। इसको आप ज़रूर देखिए, ध्यान से देखिए और अंत तक ज़रूर देखना कि भिंडी में हम बर्फ़ क्यों डालते हैं। तो चलिए फिर देर ना करते हुए आप लोगों के साथ में सबसे पहली tips शेयर करते हैं। हाँ, आप लोग कहाँ कहाँ से वीडियो देख रहे हैं, किस गाँव से, किस शहर से, मुझे कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो क्या होता है, जैसे कि हम तरबूज लेकर के आते हैं वाटरमेलन, तो ये बड़ा होता है तो पूरा तो एक बार में ख़त्म नहीं होता है, तो इसको हम रखते हैं तो ऐसे अगर रख देते हैं तो ऊपर का जो होता है वो हिस्सा से ख़राब हो जाता है और सूखने लगता है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसको किस तरह से रखें, तो जो हमारे पास पन्नी हम जिसमें सब्जियां लेकर के आते हैं उसी पन्नी को ले लीजिए और पीछे की साइड से इसको अच्छे से कवर करके और एक गांठ लगा दीजिए, जिससे कि क्या होगा, हमारा तरबूज ख़राब नहीं होगा बिल्कुल भी और ताज़ा जैसा हम लाते हैं वैसा ही ताज़ा बना रहेगा। तो इस तरह से लगा दीजिए, सरका फुंदी गांठ लगा करके इसको रख दीजिए। आप फ्रिज में रख देंगे तो आप इसको दो तीन दिन तक आराम से खा सकते हैं। आशा करती हूँ ये tips आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगी। अगली tips हमारी बहुत ही यूज़फुल है। जैसे कि क्या होता है, जैसे हमें हमारे जूते हों या सैंडल हों या बच्चों के शूज़ होते हैं, इनको में पॉलिश लगाना होता है और पॉलिश हमारे पास नहीं होती, अचानक से हमको कहीं जाना पड़ जाए तो इसके लिए हम क्या करेंगे, तो घरेलू जुगाड़ लगा करके हम इसको पॉलिश करेंगे। तो इसके लिए आप लोग एंड तक ज़रूर देखते रहिए और वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक करना। तो इसके लिए एक कटोरी ले लीजिए और उसमें डाल दीजिए जो कोकोनट ऑयल होता है, ये सिर्फ दो बूंद तेल ही हमें चाहिए, दो बूंद तेल बहुत काफ़ी है हमारे एक, एक जोड़ी सूज के लिए। तो इस तरह से इसमें डाल दिए। देखिए दो बूंद तेल हमने डाला है, बहुत ज़्यादा नहीं डाला है। इसके बाद हमें चाहिए उजाला नील। जो उजाला नील हम कपड़ों में यूज करते हैं उसके दो बूंद डाल देंगे और दो तीन बूंद डाल करके इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब ये आप सोच रहे होंगे कि इससे क्या होगा, तो इससे आपके जूते इतना अच्छी शाइनिंग करेंगे कि आप जूते हों या सैंडल हो, किसी को भी आप पॉलिश कर सकते हैं। अगर आपके पास पॉलिश नहीं है और अब हमें इमरजेंसी में जाना है तो हम फटाफट से इसको पॉलिश कर सकते हैं। तो देख सकते हैं, कोई भी कपड़ा ले लीजिए, जो आपका कपड़ा ख़राब हो उसको ले लीजिए, उस पर हल्का सा लगा करके और इस तरह से इसको हम पूरे पे जिस तरह से पॉलिश लगाते हैं उसी तरह से इसको हम बिना ब्रश के कपड़े से इस तरह से रगड़ेंगे तो हमारे जूते में बहुत अच्छी शाइन आएगी और जूता हमारा नया एकदम नया जैसा हो जाएगा। तो आशा करती हूँ ये भी tips आप लोगों के लिए बहुत ही यूज़फुल रहेगी और आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगी। अगर पसंद आए तो लाइक करना, क्योंकि ऐसा अक्सर होता है कि कभी-कभी हमारे पास पॉलिश नहीं होती है और ये हमारे ब्लैक कलर के जूते होते हैं उस पर तो हम ऑयल लगा के कर सकते हैं, लेकिन जो ब्राउन वाले होते हैं उन पर हम ऑयल लगाते हैं तो वो फिर नहीं अच्छा नहीं लगता है और ख़राब हो जाते हैं। तो इस तरह से उजाला नील डाल करके आप कोकोनट ऑयल से पॉलिश कर सकते हैं। तो देख सकते हैं कितने अच्छे से हमारे जूते एकदम चमक गए हैं और ये एकदम नए जैसे हो गए हैं। देखने में ही काफ़ी अच्छे लगने लगे हैं। तो आप भी और चाहें तो इसमें आप एक सूज और कर सकते हैं। तो देख सकते हैं कितना अच्छे से ये साइन किए हैं। तो उम्मीद करती हूँ ये भी tips आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगी। अगर अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर करना, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है। अगली tips हमारी बहुत ही यूज़फुल है हर गृहिणियों के लिए कि गर्मियों में जब बर्तन धुलते हैं, अगर हम धुल धुल के रखते रहते हैं तो इस पर जो सर्फ होती है वो चिपक जाती है, फिर हमें कपड़े से साफ़ करना पड़ता है, तो डबल मेहनत हो जाती है। इसके लिए हम क्या करेंगे, एक साथ धुलते जाएँगे और साथ ही में वॉश करते जाएँगे, तो इससे हमारे बर्तनों को हमें दोबारा साफ़ करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी और हमारे बर्तन फटाफट हो जाएँगे। इसमें हमारा समय भी नहीं लगता है और जल्दी से काम हो जाता है, क्योंकि घर और kitchen में इतने सारे काम होते हैं जो एक साथ करना बहुत ही कठिन लगता है और मुश्किल भी होता है। तो इस तरह से अगर हम छोटे-छोटे tips अपना करके काम करेंगे तो हमारे काम बहुत ही आसानी से हो जाते हैं। अगली tips हमारी क्या है, जैसे कि बिस्किट होता है, जब पैकेट हम खोल देते हैं, दो तीन बिस्किट यूज़ किए उसके बाद में खुला रख देते हैं तो ये सील जाते हैं और ये थोड़ा नम पड़ जाते हैं। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, एक प्लेट ले लीजिए और उसमें सारे बिस्किट इस तरह से फैला दीजिए। और आप आप सोच रहे होंगे कि इसमें फैलाने से क्या होगा, तो आप लोग देखते रहिए, ये बहुत ही अच्छी tips है। इसको आप, इससे आपके बिस्किट एक भी ख़राब नहीं होगा और बिस्किट आपका एकदम कड़क रहेगा और ये सीलेगा नहीं। तो इस तरह से इसको फैला लिए हैं। अब चलिए इसको हम थोड़ी देर के लिए पाँच पाँच दस मिनट के लिए आप फ्रिज में इसको रख दीजिए, किसी भी पैनल पे रख दीजिए और पाँच मिनट बाद आप इनको निकालेंगे तो आपके सिले हुए बिस्कुट एकदम जैसे कि हम पैकेट खोलते हैं उसी से तरह के हमारे बिस्किट हो जाएँगे। तो देख सकते हैं कितना बढ़िया कुरकुरा बिस्किट हो गया है और ये खाने में भी इसका टेस्ट ख़राब नहीं होगा। उसके बाद आप क्या करिए, इसी डब्बे में भर करके और भर के फिर इसको किसी एयर टाइट डब्बे में रख दीजिए। अगर आपके पास डब्बा नहीं है तो उसके लिए भी हम बहुत ही बढ़िया जुगाड़ लेकर के आए हैं कि डब्बा नहीं है फिर भी आप अपने बिस्किट को अच्छे से रख सकते हैं, जिससे कि चींटी भी नहीं लगेगी और आपका बिस्किट भी नम नहीं पड़ेगा। तो इसके लिए भी आप पन्नी ले लीजिए और पन्नी में अच्छे से इसको टाइट करके बांध दीजिए और बांधने के बाद में आप देखेंगे आपके बिस्किट चाहे जितने दिन तक रखे रहेंगे आपके बिस्किट बिल्कुल भी नम नहीं पड़ेंगे। अब इसको आप कहीं भी रख सकते हैं जिससे कि हमारा बिस्किट नहीं ख़राब होगा। अगली हमारी बहुत ही धमाकेदार tips है कि जैसे वॉश बेसिन होती है, ये हर वक्त यूज होती है और इसमें बहुत जल्दी गंदगी जम जमने लगती है। अगर छोटे बच्चे हैं तो ये बहुत ज़्यादा गंदी होती है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, एक चम्मच बेकिंग सोडा ले लेंगे। ये जो हमारा मीठा सोडा होता है तो बेकिंग पाउडर नहीं लेना है, बेकिंग सोडा ही लेना है। एक चम्मच ले लीजिए और एक चम्मच इसमें हम डाल देंगे जो हमारा खाने वाला नमक होता है, जो हम डेली खाते हैं वही नमक चाहिए, एक चम्मच ये भी डाल देंगे।
और इसको पूरे पे फैला देना है। फैलाने के बाद में आप सोच रहे होंगे इससे क्या होगा, तो बेकिंग सोडा हमारा क्लीनिंग का बहुत अच्छा काम करता है। इसके बाद हम लेंगे कोलगेट। कोलगेट को आप किसी भी कपड़े पे ले लीजिए जिससे आप बर्तन धुलते हैं वो ले लीजिए, नहीं तो कोई दूसरा कपड़ा भी आप ले सकते हैं। उस पर हम आधे चम्मच के करीब इसमें हम लगा देंगे कोलगेट। और कोलगेट लगाने के बाद में चलिए अब हम किस तरह से साफ़ करेंगे। जो हमारा इस पर बेकिंग सोडा पड़ा है और ये नमक है, इसके साथ में ही इसको हम धीरे धीरे ऐसे ही लगा देंगे। और लगाने के बाद में आप देखेंगे आपको बिना मेहनत के ना रगड़ना पड़ेगा ना कुछ करना पड़ेगा, तो आपकी बेसिंग बहुत जल्दी से क्लीन हो जाएगी। जैसे कभी-कभी होता है हम नहा धो लेते हैं, उसके बाद में हम क्लीनिंग करने का मन नहीं होता है, लेकिन फिर भी आप अगर करना चाहें तो इस तरह से इस प्रोसेस से कर सकते हैं, क्योंकि हार्पिक तो हम लोग पहले नहाने के पहले ही यूज करते हैं। अगर जो साफ़ रखा है वो भी यही होता है कि नहाने के पहले यूज करें। अगर नहाने के बाद आप बेसिंग को साफ़ कर रहे हैं तो इस ट्रिक से अपना करके आप अपने बेसिंग को क्लीन कर सकते हैं। तो देख सकते हैं इस पर हमने लगा दिया। अब पानी लगा करके इसको पानी चला दीजिए और अच्छे से साफ़ कर दीजिए, तो आपकी बेसिंग दो मिनट में ही चमक जाएगी और कोई भी दाग धब्बे नहीं रह जाएंगे। तो इस तरह से देख सकते हैं कितने अच्छे से क्लीन हो गई है। आशा करती हूँ आज की हमारी छोटी-छोटी tips आप लोगों को ज़रूर पसंद आई होंगी। पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना और चैनल पे अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। अगली tips हमारी है कि जैसे भिंडियाँ लाते हैं, भिंडी हमारी लूज पड़ जाती है, गर्मियों में बहुत जल्दी सूखने लगती है, तो इसकी सब्ज़ी हमें बनाने में अच्छी नहीं लगती है और इसका टेस्ट भी बहुत बेकार हो जाता है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, कोई भी बर्तन ले लीजिए जिसमें हम पानी डाल सकें। तो इसको हमने फ्राईदान में डाल दिया है। भिंडी को डालने के बाद में आप इस पर थोड़ा सा पानी डाल दीजिए और पानी डालने के बाद में इस पर बर्फ़ डाल करके आप इसको दस पाँच मिनट के लिए छोड़ दीजिए। फिर आप देखेंगे कि आपकी भिंडी बिल्कुल टाइट हो जाएगी और एकदम ताज़ी फ्रेश हो जाएगी। इससे आपके पैसे भी वेस्ट नहीं होंगे और आपकी सब्ज़ी भी ताज़ी हो जाएगी। इसी तरह आप तुरई है हो गई या परवल है, कोई भी सब्ज़ी, हरी सब्ज़ी जो अगर आपको लगे कि सूख गई है तो इस तरह से आप बर्फ़ डाल करके अपनी सब्ज़ी को ताज़ी बना सकते हैं। आशा करती हूँ आज की tips आप लोगों को ज़रूर पसंद आई होगी। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank.